नमस्कार दोस्तों, AMAZING ENTERTAINMENT पर एक बार फिर से स्वागत है।
तारक मेहता शो की दयाबेन को कैंसर होने की अफवाह पर खुद जेठालाल ने बताया सच। तारक मेहता का उल्टा चश्मा की दयाबेन को लेकर बड़ी खबर सामने आई है। कहा जा रहा है कि दिशा वकानी को गले का कैंसर हो गया है। वहीं अब दिलीप जोशी ने इस खबर का सच बताया है। दिलीप जोशी का कहना है कि दिशा वकानी ठीक है और थ्रोट कैंसर वाली खबर सिर्फ अफवाह है। तारक मेहता का उल्टा चश्मा की दयाबेन को लेकर चर्चा है कि उन्हें कैंसर हो गया है। इस खबर के आते ही फैंस शॉक्ड हो गए, लेकिन हम आपको बता दें कि इस खबर में कोई सच्चाई नहीं है। इस बात को खुद तारक मेहता शो के जेठालाल दिलीप जोशी ने कंफर्म किया है। दिलीप जोशी ने बताया सच। खबर सामने आई थी कि दिशा वकानी को गले का कैंसर हो गया है। आजतक इनसे बात करते हुए दिलीप जोशी ने कहा, मुझे सुबह से लगातार कॉल्स आ रहे हैं। हर बार कुछ न कुछ उटपटांग न्यूज आ जाती है। मुझे लगता है इसको बढ़ावा देने की जरूरत नहीं है। मैं बस इतना कहूँगा कि यह सब अफवाह है, इन पर ध्यान न दें। यानी दिशा वकानी के फैंस को परेशान होने की जरूरत नहीं है। तारक मेहता का उल्टा चश्मा के जेठालाल यानी दिलीप जोशी ने साफ कर दिया है कि एक्ट्रेस ठीक हैं। हालांकि अब तक इस खबर पर खुद दिशा वकानी का कोई स्टेटमेंट नहीं आया है। असित मोदी ने किया रिएक्ट। दिलीप जोशी के बाद तारक मेहता का उल्टा चश्मा के प्रोड्यूसर असित मोदी ने भी रिएक्ट किया है। असित मोदी का कहना है कि उन्हें इस बारे में कोई जानकारी नहीं है। आगे वो कहते हैं, सोशल मीडिया पर लाइक्स और क्लिकबेट के लिए लोग ऐसी खबरें डालते हैं। तंबाकू खाने से कैंसर होता है, न कि आवाज़ निकालने से। ऐसे तो सब मिमिक्री करने वाले डर जाएंगे। पाँच साल पहले छोड़ा था शो। दिशा वकानी को लेकर समय-समय पर तरह-तरह की खबरें सामने आती रहती हैं। कभी कहा जाता है कि वो शो में वापसी कर रही हैं, कभी कहा जाता है कि वो शो में नहीं आएंगी। पर अब जो थ्रोट कैंसर वाली खबर आई, वो बेहद परेशान करने वाली थी। कई रिपोर्ट्स में दावा किया गया कि दिशा वकानी को शो में अजीबोगरीब आवाज़ निकालने की वजह से गले का कैंसर हो गया है। अब तक समझ पाना मुश्किल है कि दिशा वकानी को लेकर ये खबर उड़ी कहां से।
दिशा वकानी पाँच साल पहले शो से अलग हुई थी। पाँच साल पहले दिशा मैटरनिटी लीव पर गई थी, पर मां बनने के बाद शो में उनकी वापसी नहीं हुई। शो में उन्होंने दयाबेन के रूप में हर किसी का दिल जीता। तारक मेहता का उल्टा चश्मा में दिलीप जोशी संग उनकी केमिस्ट्री को खूब पसंद किया गया। उम्मीद है कि दयाबेन जल्द ही इन अफवाहों का सच उनके फैंस के सामने रखेंगी।
Subscribe for more video and like, share and comment.